प्रेंडे हैं आई विटुटि वड़ाई 9 अच्शन दोस्तों हमेशा की तरह आपका स्वागत थे दोस्तों अच्छा दोस्तो आज बात करते हैं कि English language को कैसे सीखा जा सकता है ये एक यक्ष प्रशन है करोडों लोगों को ये सवाल परेशान कर रहा है कि English को कैसे सीख सकते हैं हमको writing भी हमारी इच्छी होनी चाहिए हमारी speaking भी अच्छी होनी चाहिए तो दोस्तो मैं आपको आज बहु करना एक नया course भी introduce करने जा रहा हूं उसके बारे में भी बता हुआ तो दोस्तों English को कैसे सीख सकते हैं अब हम सभी जानते हैं बहुत सारे इंस्टिट्यूट्स हैं बहुत सारे YouTube के चैनल्स हैं जो ये claim करते हैं कि हम English चीखा देंगे और कुछ हमारी तरफ से भी होता है कि हम बहुत ज़्यादा time नहीं देना चाहते हैं लोग बहुत ज़्यादा उसके लिए पैसे भी नहीं देना चाहते शायद तो बहुत सारी रुकावटे हैं English language को सीखने के लिए मैं आपको एकदम clearly बतातों मैं दोस्तों आपने मेरा जो भी लोग भी मेरा channel शुरू से follow कर रह हैं तो जैसे हर चीज को सीखने के लिए पढ़ाई करनी पड़ती है जो भी वो विद्या है उसको हासिल करने के लिए हमको बड़ी मेहनत करनी पड़ती है वैसे ही English को सही तरीके से सीखने के लिए हमको मेहनत करने की ज़रत है मैं क्या कह रहा हूँ सही तरीके से सीखने के एक होता है उपर-उपर से सीखते लो, काम चलाओ, दो-चार सेंटेंस बोलना, मैं उसकी बात नहीं कर रहा, मैं उस की बात कर रहा हूँ, जब ऐसी स्थिती की बात कर रहा हूँ, जहां हम सच्छे तरीके से महनत करके असली इंगलिश को सीखना चाहते हैं, उसका मतलब यह है कि हम जितनी देर तक भी चाहे English में लिख सके और जितनी देर तक भी चाहे हम English में किसी भी topic पर बोल सके मेरा ये मतलब है किसी भी exam को pass कर सके चाहे मुझे 10 pages का एक answer लिखना है तो मैं उसको भी लिख सकूँ या मुझे 2 घंटे तक कहीं पर बोलना है तो मैं बोल सकूँ मैं उस English की बात कर रहा तो उस English को सीखें के लिए दोस्तो मेहनत करनी पड़ती है इसके लिए क्या हमको करना चाहिए हमारे पास एक comprehensive course होना चाहिए एक बहुत ही detailed course होना चाहिए और हमको लगातार कुछ महीनों तक मेहनत करके लगातार continuously बिना किसी break के मेहनत करके एक mission की तरह इसको ले करके हम अगर English को सीखने की कोशिश करें और हमको एक अच्छा teacher एक guide भी मिल जाए सही बताने वाला तो हम English को सीख सकते हैं इसमें कौन सी बड़ी बात है अगर करोड़ों लोग English को बोल सकते हैं तो फिर आप भी बोल सकते हैं मैं भी बोल सकता हूँ दोस्तो यही इसी मकसद को पूरा करने के लिए मैंने एक course बनाया आप सभी लोगों के लिए और वो course है दोस्तो English course है और वो comprehensive course है आप देखरें यह बहुत ही detailed course है इसी लिए इसकी duration जो है वो six months की है मैं three months वाले भी courses मैंने पहले आपको बताए है और मेरा voice and accent का pronunciation का भी course जो date महीं ने का है वो भी मैंने कई बार introduce किया है आप मैंसे बहुत लोगों ने इस course को किया भी है लेकिन दोस्तों मैंने यही realize किया कि यह सब courses अधूरे ही रह जाते है क्योंकि student को बहुत चीजों की जुरत होती है अब मैं आपको बताता हूँ कि English language को कैसे किसी भी foreign language को कैसे सीखा जा सकता है किसी भी language को आपको चार हिस्सों में सीखना चाहिए दुनिया में जितने भी standard English के tests है exams है जैसे foreign जाने के लिए आपको IELTS का exam देना पड़ता है TOEFL का exam देना पड़ता है यह जितने भी exams है यह सभी चार parts में होते है इसका मतलब ही यही है कि English को चार हिस्सों में किसी भी language को चार हिस्सों में सीखा जा सकता है अगर एक भी हिस्सा छूट गया तो हम English को ठीक से सीख नहीं सकते या किसी भी language को ठीक से सीख नहीं सकते वो चार हिस्से कौन-कौन से मैं आपको बताता हूँ वो चार हिस्से मैंने यहां लिखें दोस्तों listening यानि सुनना reading यानि हमको पढ़ना आना चाहिए writing यानि हमको लिखना आना चाहिए and speaking जो हमने सीखा उसको हम बोल सके आखिर बोलेंगे तभी तो लोग हमारी बात को समझेंगे ज्यादा तर लिख करके भी समझते हैं लेकिन बोल करके ज्यादा चलता है तो बोलने से भी हमारी बात को समझेंगे लोग तो दोस्तो इन चार हिस्सों में listening, reading, writing and speaking में ही किसी भी language को सीखना चाहिए और English को तो बिलकुल ही सीखना चाहिए तो ये जो course है दोस्तो English का, Combenist का नाम spoken English नहीं रखा spoken English अब मैं आपको क्या बोलो spoken English के नाम पर पता नहीं क्या क्या चीज़े पढ़ाई जाती है तो लोग ये भी कहते हैं कि spoken English अलग होता है grammar अलग होता है, written English अलग होती है मेरे हिसाब से ये सब बाते ठीक नहीं है English एक language है, language को आपको अगर हमारे लिए ओग foreign language है तो हमको उसको हर चाहिए, spoken English क्या होता है और written English क्या होता है language को सीखना चाहिए, उसके बाद आप उसको लिख भी सकते हैं और बोल भी सकते हैं आपकी मर्दी है, तो मैं उस हिसाब से अपनी बात रख रहा हूँ तो दोस्तों, listening, reading, writing and speaking इन चार हिस्सों में ये course है पूरा बटा हुआ छे महिने का course इसे रखा है कि छे महिने कम से कम लगते ही लगते अगर किसी को बिल्कुल zero level से लेके top level तक पहुँचना है और अगर वो छे महिने तक लगातार मेहनत करें, तब आप इसको सीख सकते, मैं हमेशा सच बात बोलता हूँ, सच बात थोड़ी सी उतनी मीठी नहीं होती, तो भुलावे वाली बात मैं नहीं करूँगा आपके साथ, एक मेने में सिखा दूँगा डेड मेने में सिखा दूँगा, दो मेने में सिखा दूँगा ये बाते ठीक नहीं है तो minimum 6 मेने का क्योंकि इसमें सारे हिसे मैं involved कर रहा हूँ इसलिए listening, reading, writing and speaking ये चारो हिसे involved हो रहे इसलिए मैं 6 मेने का मैंने इसका duration रखा है अब इसमें आप क्या-क्या सीखेंगे और मैं आपको क्या-क्या बताने वाला हूँ तो दोस्तु जो पहली चीज़ है जो इसमें cover होगी हो है sentence structures all, सारे sentence structures अगर मैं अपनी किसी भी बात को जैसे मैं हिंदी में बोलता हूँ अगर मुझे अपनी बात English में बोलनी है तो मुझे ये पता होना चाहिए कि English में sentence को कैसे बनाय जाता है अगर मुझे ये ही नहीं पता है तो मैं कैसे English में बोलूँगा अगर मुझे कहना हो अरे यार तुम्हें उससे लड़ाई नहीं करनी चाहिए थी तुम्हें उससे लड़ाई नहीं करनी चाहिए थी ये sentence कैसे बनेगा अगर मुझे इसका structure ही नहीं मालू है तो मैं कैसे इस बात को English में बोल सकता हूँ नहीं बोल सकता हूँ माल लेते हैं हम कहीं से रटा मार भी ले एक sentence याद भी कर ले तो क्या एक sentence से, दो sentence से दस sentence से, पचीस sentence से हमारी जिंदगी कट जाएगी और हम है तरह की बात को बोल सकते हैं नहीं बोल सकते हैं, इसलिए रटा मारने वाला काम तो बेकार का काम होता है बहीं चीज़ होती है, English को सीखना, structures को सीखना तो जितने भी sentence structures दुनिया में हो सकते हैं, जितने भी तरह के sentences हो सकते हैं, जिनको हिंदी में बोलते हैं, उन सब को English में बोलना आपको बताय जाएगा ऐसे हर sentence का structure आपको इस course में बताय जाएगा इसलिए मैंने यहाँ पर all लिख दिया है सारे sentence structures आपको बताय जाएगे अच्छा, इन sentence structures में grammar होता है, इसमें जो भी grammar के points यूज होंगे जैसे कहीं अगर structure है subject plus should plus have plus v3 यानि verb की third form plus object plus other words, तो हमको फिर यह grammar के topics सीखने पड़ेंगे तो आपको grammar के topics बताय जाएगे और वो लगभग सारे ही बताय जाएगे, लगभग सारे क्योंकि सच्चाई तो यही है दोस्तों कि एक जो basic grammar होता है एक basic grammar से intermediate और advanced level का grammar यह हर किसी को जो भी English को properly, मैं हमेशा एक बात कहुँआ proper English, tutti-foot English नहीं, tutti-foot English के लिए कुछ भी पढ़ने की दुरत नहीं है, वो इधर-दर से बोलके लोग आप सीख सकते, उसको कोई फाइदा नहीं होता उससे कोई interview पास नहीं कर सकते कोई बड़ा business नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते वो तो काम चलाने कर रहता है माल लेते किसी tourist इलाके में किसी की दुकान है, वहाँ foreigners आते है उसको काम चला अपना सावान बेचना Hello sir, you taking this, no taking I also no taking, ऐसी वाली English तो कोई फाइदा नहीं, उस English के मैं बात भी नहीं कर रहा तो दोस्तों तो जो भी कोई proper तरीकिस English को सीखना चाहता है उस आदमी को जिंदगी में एक बार grammar के सारे topics जरूर पढ़ने चाहिए ये बात मैं आपको अपने experience से बता रहा हूँ मैं कोई किताब भी बात नहीं करूँगा मुझे English पढ़ाते हुए बरसों हो चुके मुझे याद नहीं है मुझे कितने साल हो गए पढ़ाते हुए मैंने कई किताबे लिखी आप जानते मेरे बारे में तो grammar के topics सारे ही cover करा जाएगी अच्छा इनसे आपको फायदा क्या होगा इनसे फायदा आपको यह होगा कि अगर आप किसी comparative exam की भी तियारी कर रहे तो मेरा ये course करने के बाद आपको दूसरा कोई course नहीं करना पड़ेगा जैसे माल लेते हैं आप NDA की तियारी कर रहे बैंक P.O. की तियारी कर रहे या आप S.A.C. की तियारी कर रहे आप IELTS की तियारी कर रहे अगर तो भी मैं आपसे कह रहा हूँ और मैं ये दावे से कह रहा हूँ कि आपको वो सारे courses करने की जुरुत नहीं पड़ेगी इसी course को करने के बाद आप वो सारे exams को बखू भी successfully सफलता पूर्वा क्लियर कर सकते हैं ये मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूँ क्योंकि इसको मैं आपको बतानी वाला वैसे हूँ मेरे बहुत students जिन्होंने मेरा course किया है 3 months का भी course किया है और अगर उन्होंने ठीक से पढ़ाई की seriously तो करके उन्होंने लगवक सारे exams को पास कर लिया और उन्होंने मुझे खुद आके बताया कि सर आपका ये course करने के बाद spoken and written English का course करने के बाद हमारे पैसे बच गए उदर 15-20,000 उपे पचासदा और पे कितना मांग रहे थे उब बच गया आपने सारा EC में cover करा दिया तो मैं उस हिसाब से कह रहा हूँ ये बात भी मैंने आपको अपने experience से बोली तो grammar के सारे topics आपको बताया जाएंगी जिसे कि आपके सारे concepts के लिए हो जाए ये sentence कैसे बनता है मुझे इस तरह की बात बोलनी है लिखनी है तो मैं कैसे लिखिया बोल सकता हूँ तो ये सारा आपको बताया जाएगा उसके बाए दोस्तों pronunciation rules of pronunciation all उच्छारण generally जो spoken and written English के course होते हैं उनमें उच्छारण के नियम नहीं बताया जाते हैं मेरा जो कोर्स है तीन महीने वाला मैं भी उसमें नहीं बताता है ज्यादा नहीं बताता है थोड़ा बहुत बतायता हूँ लेकिन ये नहीं सीखने के कारण spoken English में pronunciation के rules नहीं सीखने या सीखाने के कारण ही भी तो हम बहुत अच्छी English नहीं बोल पाते हैं जैसे मैं आपको एक बात बताता हूँ जैसे fluency अब fluency अगर develop करनी है तो लोग हमको तरह तरह की बाते बताते हैं बेकार की बाते हैं इसके साथ बोलो उसके साथ बोलो गाना गाओ तो fluency आजाएगी नहीं ऐसे नहीं होता ऐसे fluency नहीं आती fluency कैसे आएगी आपको जो pronunciation के rules है वो सीखने पड़ेंगे जैसे words की linking होती है वो कैसे होती है बाकी के जो rules है वो सीखने के बाद आपके सामने बिल्कुल clear हो जाएगा कि actually fluency कैसे बनती है fluency बनाना एक technical चीज है वो कोई ऐसे हसी में जागवन नहीं बनाए जा सकती है तो fluency आपकी develop होगी और आपका जो उच्चारन है effective communication बहुत जरूरी है जिंदगी में अगर मैं जिंदगी को जिंदगी बोलू अगर मैं ज्यादा को ज्यादा बोलू तो क्या मतलब है इस बात का अगर मैं तलाश को तलास बोल दूँ तो इसका कोई मतलब नहीं है तो दोस्तों ऐसे ही English में बहुत से words है जिनको हम गलत तरीके से बोलते है और हम बहुत अच्छा इंप्रेशन नहीं पड़ता हमारा आक्चुली बहुत लोग ऐसे हैं जिनको इंगलिश का अच्छा खासा ग्यान है लेकिन उनका उच्चारन बिलकुल खराब होता है तो उनका सारा इंप्रेशन खराब हो जाता है उनके बारे में लोग अच्छी राए नहीं रखते आपको मालूम होगा मैं क्या कह रहो बड़े शहरों में कैसा महावल आपको पता है जैसी आप जिन्दगी में उपर उठने की कोशिश करेंगे चाहिए आप बिजनेस कर रहे हो चाहिए आप अच्छी जॉब करने के लिए जा रहे हो आपका कम्यूनिकेशन परफेक्शन में होना चाहिए ये बात हम सभी को मालूम है आपकी इंग्लिश ग्रमाटिकली हंडेट परसेंट करेक्ट होनी चाहिए यही सच्चाई है दोस्तों इसी सच्चाई पर हमको लोग हमको ठीक से बताते हैं नहीं परदा डालने की कोशिश करते हैं नहीं मैं आपको हमेशा सच बात बताऊगा तो दोस्तों प्रफेक्शन के रूल्स आपको सिखाए जाएगे क्योंकि यह स्पीकिंग में आएगा स्पीकिंग का पार्ट है प्रफेक्शन अगर मेरा प्रफेक्शन अच्छा नहीं तो मैं क्या इंग्लिश बोलगा मैं क्या कम्यूनिकेशन करूगा एक कहावत है जो मैं अपने पहले के कई वीडियो में बोल चुका हूँ कि जैसे किसी इंसान के शरीर में उसका चेहरा सबसे जादा इंपॉर्टेंट होता है वैसे ही किसी लैंग्वज का फेस होता है उसका प्रफेक्शन अगर प्रफेक्शन अच्छा नहीं तो म क्या लैंग्वज बोलेंगे मैंने बनाए उतने दुनिया पूरी दुनिया में किसे नहीं बनाए और मैंने इसके उपर एक book भी लिखी है आपको मालूम ही है तो ये सारे rules भी इस course में include किये गए है तो अब आपको अलग से pronunciation नहीं सीखना पड़ेगा सारा pronunciation आपको सारे rules जितने भी top class के rules हैं सारे इसी में सिखा दिया जाएंगे उसके इनको सीखने के बाद आपका अपने session कमाल का हो जाएगा आप native speakers की तरह अंग्रेजों की तरह अंग्रेजी बोलने की हालत में आजाएंगे और आपके fluency जबरदस्त हो जाएगे हाँ मैं एक ही बात कहूँगा ये वादे कोई हवा हवाई वादे नहीं है आपको मेहनत करेंगे मेहनत करेंगे तभी हासिल होगा इसलिए जब हम सीखेंगे हम periodic test भी करेंगे बीच में test भी चलते रहेंगे आपके ये देखने के लिए कि आपकी कितनी progress हो रही है उसके वाद दोस्तो Conversational English इसमें various topics बहुत सारे topics आपको बताए जाएंगे Conversational English क्या होती है ये topic wise English होती है जैसे मुझे thank you बोलना है किसी को तो मैं कितने तरीकों से बोल सकता हूँ अगर कोई मुझे thank you बोल दे तो मुझे बदले में क्या बोलना चाहिए address पूछना हो time पूछना हो धन्यबाद देना हो किसी को आभार व्यक्त करना हो किसी का ये अलग-अलग topics है इन topics में ज्यादा grammar नहीं चलता अलगी जब sentence बनता है तो फिर sentence structure तो आही जाएगा उसमें भी grammar का हिसा जाएगा बट बहुत से ऐसे इसमें sentences है आपके knowledge को कब पूरक बनता है तो ये आप ये इसमें बहुत सारे topics आपको बताएगे जिसे कि आपकी जबरदस पकड़ आपकी conversation के उपर आपकी बन सके उसके बादे दोस्तो vocabulary फिर वही बात है generally vocabulary cover नहीं की जाती vocabulary के लिए किसी भी course में ज्यादा vocabulary नहीं बताते teachers मैं भी नहीं बताता हम लोग ये उमीद रखते हैं students से कि वो खुदी सीखेगा उसके लिए tips भी देते हैं बताते हैं students को प्यार से बोलते हैं कभी कभी डाट कभी बोलते हैं क्यों नहीं मेनत कर रहे हैं लेकिन मैंने ये महसूस किया कि student जब आता है हमारे पांस तो उसको ये उमीद होती है कि हम सब कुछ यहीं से सीख लेंगे इस बात को ध्यान में रखते हुए इस course में vocabulary को भी include किया गया है और बहुत बड़े level पे include किया गया है इसमें आपको basic से लेके भी हो सकता है verb भी हो सकता है adjective भी हो सकता है सब की meaning बताना अच्छा कई बार क्या होता है कि अगर एक word noun है noun की तरह उसका use कर रहे है अगर आप तो उसका pronunciation कुछ और होगा उसी word को अगर आप verb की तरह use करें तो उसका pronunciation बतल जाता है अब जो कि इसमें pronunciation के rules मैं आपको बताऊंगा ही तो इसलिए जो vocabulary आपको सीखाई जाएगी वो बहुत ही scientific तरीके से बताई जाएगी कि एक word का कितने parts of speech में कितनी meaning है हम उसको कैसे कैसे use कर सकते हैं कितने तरह के sentences उसे बन सकते हैं और अलग-अलग parts of speech में उसका क्या-क्या pronunciation है तो दोस्तों ये बहुत ही scientific तरीका है सीखने का और सिखाने का इस तरीके से आपको vocabulary बताई जाएगी जितनी भी vocabulary की ज़रत आपको पढ़ सकती है कि आप एक घंटे तक लगातार English को लिखिया बोल सकें उस हिसाब से आपको vocabulary बताई जाएगी कुछ specific vocabulary भी आपको बताई जाएगी जो हमारे लिए बहुत जरूरी है तो वो course में आपको पता से जाएगा उसके बाद है दोस्तों spoken words, phrases, sentences and idioms ये क्या है ये बहुत से ऐसे words हैं तो अगर इनको भी सीख लिया जाए तो जो थोड़ा बहुत हिस्सा बचा हुआ था कि इतना सीखने के बाद वो हिस्सा भी पूरा हो जाएगा वो हमारा portion भी complete हो जाएगा तो दोस्तों ये इसकी बहुत जबर्दस class होती है ये class आपको दी जाएगी ये बहुत ही आसानी से आप सीख सकते हैं इनके grammar का ज्यादा रोल नहीं होता grammar हम सीखी रहें उपर sentence structure हम सीखी रहें तो ये भी हम सीखेंगे और इससे आपको काफी help मिलने वाली और आपके English को एक उच्छाल मिलती है actually क्या होता है कि grammar सीखने के बाद structure सीखने के बाद के बाद गाड़ी चलती नहीं होती आदमी की समझ में यादा है use कैसे करूँ तो वहाँ पर ये जो conversation English है और spoken words and phrases वाली ये जो topic है इसके जो lessons होंगे ये आप उसका पूरक बनेंगे और गाड़ी को चला देंगे तो आपको बड़ी आसानी से English बोलने में आसानी होगी वो काफी तो काफी helpful है उसका दोस्तो फ्रेजल वर्ब्स फ्रेजल वर्ब्स भी लोग नहीं पढ़ाते बहुत जादा spoken English के course में लेकिन फ्रेजल वर्ब्स सीखना आप समझे वाइटल है फ्रेजल वर्ब्स अगर 75, 80, 100, 150 तक अगर आपने फ्रेजल वर्ब्स सीखना लिए जो बहुत जादा इस्तिमाल होते है तो फ्रेजल वर्ब्स का फाइदा यह होता है कि एक तो जो बहुत difficult sentences होते है कि मतलब हिंदी में हमको लगता है कि इंग्लिश में कैसे बनेंगे तो यह बहुत आसान कर देंगे आपका रास्ता कई बार हिंदी के बहुत सारे ऐसे sentences है जिनको इंग्लिश में बोलना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता उसका reason यह है कि हिंदी जैसे बोली जाती है प्रेजी ऊप इसे नहीं बोली जाती हम को कई बार लगता है कि हिंदी में ऐसे बोलते तो इसी को translate कर ते ईंग्लिश में लेकिन वह इंग्लिश है नहीं अलग तरीके से बोल ज़कोई हैं अग्रेज लोग बिलकुल अलग हैं तो phrasal verbs इसमें आपकी काफी help करेंगे कि जो बहुत difficult sentence हैं उनको कैसे बड़ी आसानी से English है बोला जाए तो phrasal verbs की आपको class मिलेगी एकदम proper class मिलेगी आपको अच्छे खासे phrasal verbs meaning के साथ example के साथ बताए जाएंगे जैसे कि आप उनको daily life में use कर सके और इससे आपकी जो English है वो बिल्कुल native speakers की तरह sound होगी जैसे अंग्रेज बोलते हैं इसका फायता यह होता है कि अगर आप इतनी सारी चीज़ें सीखने के बाद अगर आप किसी multinational company में job करना चाहते तो आपके लिए तना असान हो जाएगा अगर आप किसी international call center में काम करना चाहते तो बहुत आसान हो जाएगा अगर आपका business पुरी दुनिया में है या आप एक एक पब्लिक फिगर है अगर आप या बनना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपकी English जो है वो international sound हो cosmopolitan sound हो तो उससे phrasal works और यह जो बागी की चीज़ें उससे काफी आपको help मिलने वाली है तो दोस्तों यह सारा का सारा content इस course में रहेगा इसका नाम ही मैंने comprehensive course रखा ही से लिए उसके बादे दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बता जाए duration इसकी six months की 6 महीने का course है छे महीने तक आपको मेरे साथ छे महीने बिताने पड़ेंगे और daily हम लोग class लेंगे आपस में बाचित करेंगे आपने सामने बैठेंगे और चीजों को सीखेंगे और सिखाएंगे उसके बाद दोस्तों इसमें जो classes होंगी वो classes एक घंटे one hour daily एक घंटे ही class होगी daily और ये Monday to Friday आपकी class होगी Saturday, Sunday छुटी होती है जिसे की आप revision कर सकें और जो आपको homework मिला है या कोई test है तो उसकी तयारी कर सकें उसके बाद दोस्तों जो इसकी fee है अब fee तो इसकी दोस्तों बहुत होनी चाहिए खास करके मेरा जो content है वो world class content है और मैं किसी को copy नहीं करता ये बात ही सब जानते हैं आपने मेरे वीडियो देखें मेरे thumbnails देखें मैं कभी लोगों को ये नहीं बोलता ये वीडियो देख लो तो ऐसा हो जाएगा तो data वापस कर दूँगा ये से बहुत हलकी बाते हैं मैं इन हलकी बातों में नहीं पड़ता मैं सिधी सिधी बात करता हूँ तो जो fee रखी है दोस्तों वो बहुत कम रखी है मैं इस बहुत reasonable fee रखी है जैसे कि ज्यादा से ज्यादा लोग इस पूरे course को सीख सके English को सीख सके और life में आगे बढ़ सके आज के date में दोस्तों सचाई तो यही है कि जिसको English आती है उसके लिए दुनिया के सारे दर्वाजे खुले हुए और जिसको English नहीं आती उसके लिए बहुत दर्वाजे बंद हो जाते है इसलिए दोस्तों इसकी fee कम रखी गई है fee है 1,000 रुपीज पर मंथ 6 महिने का कोर्स है 6,000 रुपे fee है उसमें भी अगर कोई one time payment करते यानि कि अगर आप 6 महिने की payment जो है इक साथ करना चाहें तो उसमें भी आपको 1000 रुपे का discount मिल जाएगा और फिर fee हो जाएगी 5,000 रुपे यानि अगर आप इक अठे ही 6 महिने की payment करते है fee pay करते है तो आपको 5000 रुपे ही की ही fee देनी है otherwise 1000 रुपीज पर मंथ इसकी fee है अच्छा ये pay कैसे करेंगे तो दोस्तो gpay का number, phone pay का number या paytm का number और whatsapp number भी जिस पर आप message करके मुझे बताएंगे ये मैंने ले लिया अपने admission वो number दोस्तों सबका एक ही है 73024 85378 repeat करता हूँ number 73024 85378 ये number है दोस्तों जब आप admission लेंगे अपने fee pay करेंगे और उसका एक screenshot इसी whatsapp number पर भीजेंगे मैं आपको यही कहूँगा कि आपको इस number पर call करने से बचना चाहिए क्योंकि इतनी calls आती है हमारे पास कि हम उनको attend नहीं कर सकते इसलिए whatsapp message भेजना whatsapp message के जरीए बातचीत करना कुछ भी पूछना हो तो whatsapp message के जरीए पूछना सबसे अच्छा रहेगा जिसे कि हम लोगों के पास जब भी time हो हम आपको उसका answer कर सके call उठाना मुश्किल होता है अच्छा दोस्तों उसके बाद आते timing पर timing क्या होगी classes की any कोई भी timing जो भी timing आपको चाहिए admission लेने के बाद आप सब कुछ process पूरा करने के बाद आप अपना बताएंगे कि मुझे ये time चाहिए उसके बाद हम लोग देखेंगे कि क्या time आपको दिया जा सकता आपको एक time alert किया जाएगा आपकी सुझा कमसार और हमारी सुझा कमसार बीच का एक रास्ता निकालके एक ऐसी timing निकालेंगे जिससे की सबको suit कर सके जैसे जैसे मैं आपको बता रहा था आप you can pass any exam आप किसी भी exam को pass कर सकते है इस course को करने के बाद चाहे हो IELTS का course हो, चाहे TOEFL का course हो चाहे bank pure का exam है, आपका SSC का exam है NDA, CDS का exam है यहाँ तक अगर IAS का भी exam है यह class आपके लिए बिल्कुल रामबान सावित होने वाली है यानि कोई भी ऐसा exam नहीं बचेगा जिसको आप pass न कर सके और आपको सारे पैसे बचेंगे actually तो दोस्तों यह course है, मुझे पूरी उमीद है इस course से आपको काफी फायदा होगा और आप इसमें इन्रोल करेंगे तो दोस्तों इसमें इन्रोल करना शुरू करिए और जितनी जल्दी होगा हम लोग बैच स्टार्ट करेंगे और छे महिने साथ में बिताएंगे और सारी चुजों को सीखेंगे Thank you very much I'll wait for your call and your decision and I'll see you soon, bye-bye